कभी भी किसी टर्टल को ऐसे देखो तो जल्दी से जल्दी उसको सीधा कर देना वरना वो उस टर्टल का आखरी दिन होगा ऐसी सिचुएशन में शेल ही इनकी जान जाने का कारण बनता है और इनकी मजबूरी ये होती है कि ये ऐसी सिचुएशन में खुच से कुछ कर भी नहीं पाते जब तक इनकी मदद कोई और जानवर या इंसान न करे नॉर्मली टर्टल्स के हाथ पैर काफी छोटे होते हैं अब इस वज़ा से एक बार अगर ये उल्टे हो गए तो इनका सीधा होना बहुत मुश्किल होता है दिक्कत ये नहीं है कि ये सीधे नहीं हो पाते दिक्कत तो ये है कि ऐसे ही घंटों तक रहने से इनको सफोकेशन हो सकती है जिसके बाद इनका बचना बहुत मुश्किल है